नमस्कार, मैं हूं Dr. Ankita Apte Prabhu और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल Prabhuved2020। सर्दियां शुरू हो गई है, आप सभी ने भी मेरे जैसे स्वेटर शॉल लेना शुरू कर दिया होगा। अब इस सर्दी के मौसम के बारे में आज हम देखेंगे। सर्दी के मौसम को आयुर्वेद में दो ऋतुओं में बांटा गया है, हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु, जिसे आप अर्ली विंटर और लेट विंटर भी कह सकते हो। तो इस अर्ली विंटर के बारे में यानी हेमंत ऋतु के बारे में देखते हैं, हेमंत ऋतु की ऋतुचर्या कैसी है। हेमंत ऋतु, ये हेमंत ऋतु शुरू कब होता है? नवंबर के अंत के पंद्रह दिन, दिसंबर का पूरा महीना और जनवरी के पहले पंद्रह दिन ये हेमंत ऋतु का काल कहा जाता है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य का उत्तरायण शुरू होता है और तभी शिशिर ऋतु की शुरुआत होती है। तो आज हम देखते हैं हेमंत ऋतु के बारे में। इस ऋतु में वातावरण में शीतलता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इस शीत संसर्ग के कारण शरीर की जाठराग्नि पिंड स्वरूप होकर शरीर में ही निवास करती है। तो इस इन दिनों में जाठराग्नि की कैपेसिटी यानी आपकी डाइजेस्टिव कैपेसिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और इसीलिए कोई भी भारी खाना इन ऋतु में आसानी से पच जाता है। अगर इस ऋतु में आप डाइटिंग का या खाने में परहेज़ करने का सोच रहे हो तो ये बढ़ी हुई जाठराग्नि रस रक्तादि सात धातुओं को पचाना शुरू कर देती है और जिससे शरीर को बहुत ही हानि पहुंचती है। तो इस ऋतु में डाइटिंग करना बिल्कुल भी ना सोचे। जाठराग्नि की शक्ति तो अब बढ़ गई है, तो इस ऋतु में स्वाद में मधुर यानी मीठा, अम्ल यानी खट्टा और लवण रस वाला आहार लेना चाहिए। इस ऋतु में वात दोष का प्रकोप होता है, तो इस वात दोष के प्रकोप के कारण हवा में रूखापन बढ़ जाता है। इस रूखेपन को कम करने के लिए हमें स्निग्ध आहार यानी तेल और घी वाला आहार लेना ज़रूरी है। हमारी भारतीय परंपरा बहुत ही आयुर्वेद की तरफ चलती है। इस ठंडी के ऋतु में यानी हेमंत ऋतु में हम दिवाली मनाते हैं। इन दिवाली के दिनों में हम चकली, लड्डू, गुजिया जैसे व्यंजन बनाते हैं। अगर आपने देखा होगा, इन सारे व्यंजनों में स्वाद में मधुर, अम्ल यानी खट्टे और लवण रस वाले व्यंजन होते हैं और ये चकली, चिवड़ा, गुजिया इन सब में तेल और घी का प्रमाण भी बहुत ज़्यादा होता है। तो जो आहार आयुर्वेद में बताया गया है वैसे ही ये व्यंजन होते हैं।
इसके साथ आप सबकी एक कंप्लेन हमेशा रहती है कि वैद्यगण दही खाने से हमेशा मना करते हैं, लेकिन ये हेमंत ऋतु ऐसा ऋतु है जिसमें आप दही का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन दही कैसे खाना है, किसके साथ खाना है, इसका एक वीडियो हमने पहले ही बनाया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। उन नियमों का पालन करके आप दही का सेवन इस ऋतु में कर सकते हो। दही के साथ ही आपको नया धान इस ऋतु में खाना चाहिए। उड़द यानी ब्लैक ग्राम, तिल, इसका भी इस्तेमाल इस ऋतु में खाने में ज़रूर करें। दिवाली में एक और ट्रेडिशन हम सब फॉलो करते हैं जिसे अभ्यंग स्नान कहा जाता है। अब इस अभ्यंग स्नान को दिवाली में क्यों बताया है? इस ऋतु में हवा में रूखापन बढ़ जाता है और इस रूखेपन को कम करने के लिए अभ्यंग जैसा कोई और नहीं। अभ्यंग कैसे करना है? तिल का तेल या कोई भी अभ्यंग तेल आपको शरीर पर 10 से 15 मिनट तक हल्के हाथ से लगाना है। लगाने की दिशा हृदय की तरफ होनी चाहिए, यानी नीचे से ऊपर की ओर। अब इस तेल को लगाने के 10 से 15 मिनट बाद आपको उबटन से इस तेल के चिकनेपन को शरीर से हटाना है और फिर गर्म पानी से नहाना है। यह स्नान सिर्फ दिवाली के 4 दिन नहीं, पूरा हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु में आपको ये अभ्यंग स्नान हर रोज़ करना ज़रूरी है। इससे शरीर की त्वचा का स्वास्थ्य बना रहेगा। गर्म पानी के स्नान के साथ ही आपको इस ऋतु में शरीर को ठंडी हवा लगने से बचाना है, तो इसके लिए आप स्वेटर, शॉल इनका इस्तेमाल कर सकते हो, सॉक्स भी पहन सकते हो, लेकिन शरीर को शीतल हवा का स्पर्श होने से बचाना है। आप इन सारी बातों को सुनकर बहुत खुश हुए होंगे कि वाह, डाइट को छुट्टी, खाने में भी कोई परहेज़ नहीं, सब चीज़ें, दही है, तेल है, घी है, सब खा सकते हैं। लेकिन इसके साथ आपको एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ हर रोज़ करनी है और वो है व्यायाम, कसरत, एक्सरसाइज। यस, इन दिनों में आपको जल, सुबह जल्दी उठकर अपनी शक्ति से आधा व्यायाम यानी एक्सरसाइज करना है। हल्का फुल्का नहीं, मैंने कहा शक्ति से आधा। अब आपको कैसे समझेगा कि आपकी शक्ति के आधा व्यायाम कैसा है? तो जब आपको सिर पर यानी फोरहेड पर पसीना आने लगे तो वो आपका अर्धशक्ति व्यायाम है। इस व्यायाम में आप खूब दौड़ सकते हो, चल सकते हो, सूर्य नमस्कार कर सकते हो या फिर बहुत सारे योगासन हैं उनको आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन चाहे कुछ भी हो, आपको हर रोज़ व्यायाम करना बेहद ज़रूरी है।
इस ऋतु में बहुत व्यायाम क्यों करना है? तो व्यायाम करने के लिए शरीर का बल अच्छा होना ज़रूरी है और हेमंत ऋतु में स्वाभाविक रीत्या शरीर का बल बहुत ही उत्तम होता है। हमारे आयुर्वेद में एक सिद्धांत है या प्रिंसिपल है जिसे हम पिंड ब्रह्मांडी न्याय कहते हैं, जिसके मुताबिक ये कहा जाता है कि जो हमारे शरीर में है वही सृष्टि में है और जो सृष्टि में है वही हमारे शरीर में है। अब जैसा कि इस ऋतु में हमारे शरीर का बल अच्छा है, वैसे ही सृष्टि में जो भी वनस्पतियां हैं, पेड़ पौधे हैं, औषधियां हैं, उनका भी बल यानी वो सारवान होती है। तो हम सब वैद्यगणों के लिए ये बहुत ही बेहतरीन काल है। इस ऋतु में औषधियाँ सारवान होने के कारण वह संग्रह करने के बाद औषधियों में इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। जिन लोगों को अपना वज़न बढ़ाना है उनके लिए तो ये ऋतु बहुत ही फ़ायदेमंद है। कैसे? इस ऋतु में स्वाभाविक रीत्या आपकी आपकी डाइजेस्टिव कैपेसिटी बढ़ी हुई होती है और भूख भी बढ़ी हुई होती है। तो अगर इस ऋतु में आप च्यवनप्राश, कुष्मांड अवलेह, कुष्मांड यानी पेठा जिसे मराठी में कोहड़ा कहा जाता है, उसका अवलेह। अब इस कुष्मांड के बारे में बहुत अच्छी जानकारी के वीडियो हमने पहले बनाया है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें। तो ऐसे कुष्मांड अवलेह, च्यवनप्राश, शतावरी कल्प अगर आप इस ऋतु में सेवन करते हो तो उससे आपका वज़न बढ़ने में बहुत सहायता मिलती है। लेकिन इस सभी का इस्तेमाल करने के पहले आप अपने नज़दीकी वैद्य की सलाह ज़रूर लें। तो आने वाला इस ठंडी के मौसम में अच्छी मीठी चीज़ें खाइए, खूब कसरत कीजिए और ठंडी के मौसम का मज़ा दुगना कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।